नमस्कार, मेरा नाम है शिवम और आप देखना शुरू कर चुके हैं Skm Yoga. पिछले वीडियो में पिछले तीन खंडों का हम लोगों ने वाचन कंप्लीट कर लिया है, यानी कि समाधिपाद, साधनपाद और विभूतिपाद का हमने वाचन पूरी तरीके से कंप्लीट कर लिया है। आज की वीडियो में हम लोग कैवल्य पाद के समस्त सूत्रों को या जहां तक संभव हो सकेगा दस या बीस जो भी होगा उसके विषय में वाचन करेंगे। बेसिकली कैवल्य पाद की जब बात की जाती है तो ये विभूति पाद की जो अंत के श्लोक हैं, जो अंत का हिस्सा है, अंत का यानी कि जो लास्ट के बीस पच्चीस श्लोक हैं जिसमें महर्षि पतंजलि ने विभिन्न प्रकार की सिद्धियों का वर्णन किया है, उसी सिद्धियों से आगे लेके चलते हैं। कैवल्य पाद बेसिकली असंप्रज्ञात समाधि को वर्णित करता हुआ एक ऐसा अध्याय है जिसके माध्यम से आप संप्रज्ञात समाधि के बाद होने वाली संप्रज्ञात समाधि भी कुछ खंडों से होकर गुजरती है, जैसा आपको पता है, अस्मितानुगत है ना, विचारानुगत, इस तरीके से होते हुए आनंदानुगत और इस तरीके से होते हुए आनंदानुगत वितर्क वितर्क और विचार हो गया, उसके बाद फिर आनंदानुगत हो गया, फिर अस्मितानुगत हो गया, ऐसे करते हुए चार हिस्सों से होकर गुजरती है और उसके बाद कालांतर में हम पहुंच जाते हैं कहाँ पे, असंप्रज्ञात समाधि की अवस्था में। असंप्रज्ञात समाधि की जस्ट शुरुआत जो होती है वो विवेक ख्याति से होती है, विवेक ख्याति जो है उसकी बात होती है। परंतु फिर भी महर्षि पतंजलि ये बताते हैं कि जो व्यक्ति असंप्रज्ञात समाधि की तरफ बढ़ना चाहता है, यानी ईश्वर में खुद को विलीन करना चाहता है, ऐसे व्यक्ति को चाहिए कि वो एक बार पहले सिद्धियों के विषय में जरूर जाने। और जब सिद्धियों की बात आती है तो जाहिर सी बात है कि महर्षि पतंजलि अपने शुरुआती खंड में विभिन्न प्रकार की सिद्धियों का वर्णन कर चुके हैं। किस माध्यम से? संयम का माध्यम उन्होंने लिया था। संयम जो शब्द है उसका प्रयोग किया। संयम का तात्पर्य होता है धारणा, ध्यान और समाधि का एमलगेशन, यानी कि मिलाप। जब ये तीनों चीजें मिलती हैं तो संयम का निर्माण होता है और उसके फलस्वरूप जिस भी चीज में आप संयम करते हैं उससे संबंधित, जिस भी चीज के मूल में आप ध्यान करते हैं उससे संबंधित आपको पूरा पुरजोर ज्ञान हो जाता है। तो ये संयम की खासियत है। इसके अलावा जैसे सूर्य में आप संयम करते हैं, चंद्र में संयम करते हैं, हाथी में संयम करते हैं, तो महर्षि पतंजलि ने इनका सबका वर्णन किया है। आगे बताते हैं महर्षि पतंजलि की विभिन्न प्रकार की सिद्धियां होती हैं हर व्यक्ति के जीवन में जो उसको आगे बढ़ा सकती हैं या उसको उसको योग्य बना सकती हैं। ये सिद्धियां मूल तौर पर चार पांच प्रकार का बताया इन्होंने। महर्षि पतंजलि ने प्रथम श्लोक ही लिखा लिखा जन्म औषधि मंत्र तपः समाधि जा सिद्धया, यानी कि जन्म से पहला औषधि से, यानी कि दिव्य जो जड़ी बूटियां होती हैं उनके माध्यम से, मंत्रों की शक्ति से, तप की शक्ति से, समाधि जो है और समाधि की शक्ति से शक्तियां उत्पन्न हो सकती हैं, ये सिद्धियां उत्पन्न हो सकती हैं। ये जो सिद्धियां होती हैं ये कितने किस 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 खंड से होकर गुजरती हैं, इसका वाचन किया जा रहा है। जन्म से का मतलब होता है कई सारी ये सिद्धियां ऐसी होती हैं जो पिछले जन्म का जो संस्कार है वो संचित रह गया और उस, उस क्रियाविधि को आप बहुत योग्यता पूर्वक प्राप्त कर पाए, और जब आप इस योग्यता को प्राप्त कर पाते हैं कि पिछला जन्म जो है वो अभी कैरी फॉरवर्ड हो जाता है अगले जन्म की तरफ, तो उसे जन्म से सिद्धि बोलते हैं। आपने देखा होगा बहुत सारे बच्चे जो होते हैं वो बाय डिफॉल्ट जब से उनका जन्म होता है तभी से वो बहुत योग्य होते हैं, जैसे अच्छे म्यूजिशियंस होना, अच्छे अच्छे सिंगर होना, और बहुत सारे बच्चे तो जैसे अभी आजकल आपने बड़े अच्छे अच्छे बाबाओं को भी देखा, वो जो बहुत छोटे छोटी उम्र में होते हैं बट इसलिए उनके पास बड़ी अच्छी सिद्धियाँ होती हैं। तो उन सिद्धियों का वाचन महर्षि पातंजलि ने किया है। फिर बात आती है औषधियों की। दिव्य औषधियाँ हिमालय से, हिमालय की तराई में ऐसी ऐसी औषधियाँ मिलती हैं जिससे व्यक्ति अगर उसे खा ले तो बहुत सारी सिद्धियाँ उसे ऐसे ही प्राप्त हो जाती है। जैसे हल्के होने की सिद्धि होती है, व्यक्ति को बहुत भारी होने की भी सिद्धि प्राप्त हो सकती है, वो औषधियों का वर्णन करते हैं। मंत्र की शक्ति तो बाखूबी सबको पता है, मंत्र योग बेसिकली सोलह मूल प्रकारों से होकर बनता है। और ये जो सोलह मूल प्रकार है, यही सोलह मूल प्रकार जो मंत्र योग का हिस्सा होता है, उससे उससे बन के आगे बढ़ता है। जब आप मंत्र की सिद्धि को देखते हैं तो मंत्र की सिद्धि आपको बहुत आगे तक लेके जा सकती है। लोगों को हवा में उड़ना है ना, कैसे आ, कैसे अंतर्ध्यान होना है, कैसे किसी को भस्म कर देना है, और ऐसी बहुत सारी शक्तियाँ मंत्र के तहत आती हैं। फिर बात आती है तपश्चर्या से। तपश्चर्या का मतलब होता है शरीर को इस तरीके से तपाना कि शरीर जो है वो किसी भी कंडीशन में, किसी भी कंडीशन का मतलब ये होगा कि जब भी मान लीजिए कि आ, आ, कोई चीज जैसे किसी को उड़ान भरनी है, है ना, या किसी को अपने वाणी में सरस्वती का वास लाना है, तो ये सारी चीजें बहुत संभावित हैं जब व्यक्ति बड़े आराम से तपश्चर्या करे। जैसे विदेह थे राजा जनक, उनकी तपश्चर्या आजीवन थी। आप एक और मैं आपको बड़ा अच्छा उदाहरण देता हूँ, आपने महाभारत में गांधारी को देखा होगा, हमेशा उनका जो है वो उनकी जो आंखें थी वो बंद रही, और जब भी उन्होंने जब दुर्योधन को देखा तो बाखूबी उनका उनका पूरा का पूरा शरीर वज्र का हो गया। तो तपश्चर्या जो है वो व्यक्ति को और योग्य बना देती है और सिद्धि दे देती है। और इसके बाद जो फेवरेट विषय है महर्षि पातंजलि का, जो है समाधि। समाधि से भी व्यक्ति को सिद्धि मिलती है। महर्षि पातंजलि अगले श्लोकों में बताएँगे कि ये समाधि की जो सिद्धि होती है वास्तविक तौर पर यही होती है। देखिए बड़े क्लियर है महर्षि पतंजलि अपने अपने विषयों में कि बेटा मैं तुमको सारे प्रकार बता दूँगा, जितने प्रकार से सिद्धियाँ पाई जा सकती हैं, लेकिन यह है कि उनका वर्णन नहीं करते हैं, वो आपके साथ साझा जरूर कर देंगे कि इतने प्रकार की सिद्धियाँ संभावित है। और जब आप इन सिद्धियों को देख लेंगे, समझ लेंगे, जान लेंगे, तो फिर आपको कंपेयर करके बताते हैं कि समाधि वाली जो सिद्धि होती है वो ज्यादा बेटर होती है, इसलिए तुम समाधि वाले की तरफ आ, आगे बढ़ते चलते चले जाओ। आगे बताएँगे कि किस प्रकार से इनका उपादान होता है और कैसे ये परिवर्तित होती है। अगले सूत्र की बात करते हैं कि जात्यांतर परिणाम प्रकृति आपूरात, यानी कि आपूरात का मतलब होता है आपूर्ण होने से, पूर्ण होने से। प्रकृति का मतलब होता है जो जो नेचर है, जो प्रकृति है, है ना। परिणाम का मतलब हो गया फल, जाति का मतलब जाति, अनंतर का मतलब होता है मनुष्य में, मनुष्य से भिन्न जाति में जो चेंजेस होता है। शरीर व इंद्रियों का अर्थ हुआ इसका कुल मिला के शरीर और इंद्रियाँ जो होती हैं इनका भिन्न जाति में परिवर्तन प्रकृति के आपूरण से संभव होता है। नेचर जो होती है, नेचर की उपस्थिति के कारण से ये संभव हो पाता है। अब इसका तात्पर्य क्या हुआ, यानी कि जाति अंतर परिणाम जो होता है उसके विषय की बात हो रही है कि जाति अंतर जो होता है उसमें जब परिणाम स्वरूप परिवर्तन के लिए उन विलक्षण शक्तियों के प्रकट उनको, उन विलक्षण जो शक्तियाँ हैं, उनको प्रकट करने के लिए धीरे धीरे उपादान तत्वों की, उपादान कारकों की आवश्यकता होती है। यानी एक एक मेटाफेज परिवर्तन की आवश्यकता होती है। जब उसकी, जब वो फ़ेज़ परिवर्तित होता है, फ़ेज़ परिवर्तन का मतलब मैं समझाता हूँ। जैसे मानिए पानी जो है, जिसको आप अगर अगर उंगली में दबाने की कोशिश करें तो साइड साइड से बह जाएगा। लेकिन जब वो फॉर एग्ज़ाम्पल सिद्धि प्राप्त किया और सिद्धि प्राप्त करके वो क्या बन गया? बर्फ़ बन गया। तो बर्फ़ बना तो उसकी प्रकृति जो है वो पूरी तरीके से परिवर्तित हो गई। और ये परिवर्तन जो होता है, ये अलग होता है। महर्षि पतंजलि बताते हैं कि इससे चित्त का भी परिवर्तन होता है और जाति का, जाति, धर्म सबका परिवर्तन हो जाता है इस प्रकार की सिद्धियों से। अब ये कौन कौन सी सिद्धियाँ ये वही सिद्धियाँ हैं जो जन्म से मिली, औषधि से मिली या अन्य माध्यमों से जो भी तपस्या इत्यादि से मिली। जब भी आप रूप परिवर्तन या किसी भी चीज़ में संयम करेंगे तो आपका जाति, धर्म, गुण, रूप सब कुछ परिवर्तित होना शुरू हो जाएगा। और देखिए, अभी आप इसके बाद इसी प्रथम श्लोक को याद रखिएगा। छठवां श्लोक जो है, वो श्लोक में प्रथम श्लोक को फिर वापस रीडिफाइन करेंगे। अभी चार पाँच बातें साइड की बता रहे हैं महर्षि पतंजलि। बताते हैं अगला श्लोक जो है, तीसरा श्लोक, निमित्तम प्रयोजकम प्रकृति नाम वर्ण भेद सह तथा क्षेत्रिकवत। यानी कि धर्म क्रिया योग, यानी जो भी साधन होते हैं ना, जो भी जो भी निमित्त साधन है, वे उपादान कारण, यानी प्रकृति के प्रेरक या संचालक नहीं होते, यानी कि प्रकृति जिसके कारण से चलती है, वो कारण वो कारण नहीं होता। यानी क्या क्या धर्म हो गया, क्रिया योग हो गया, ये जो भी साधन है, ये निमित्त है ना मतलब इसके माध्यम से फॉर एग्ज़ाम्पल आप अमीर है इसलिए आपके पास गाड़ी है, आपके पास गाड़ी है इसलिए आप अमीर नहीं है। तो वही बात महर्षि पतंजलि कह रहे हैं कि जो भी धर्म है या क्रिया योग है या ये जितना भी साधन है, ये सारा साधन जो है, ये प्रकृति का संचालक नहीं होता है, प्रेरक भी नहीं होता है। ठीक है, अब तो जैसे मान लीजिए कि किसी किसी व्यवस्था क्रम को दूर करने के लिए कोई अवरोध हो रहा है तो उसको दूर करने के लिए होता है। प्रकृति अपने स्वभाव से ही जात्यांतर रूपी परिणामों में परिवर्तित होती रहती है, यानी कि धीरे धीरे वो अपने अपने हिसाब से उसका परिवर्तन संभावित होता रहता है। अब बात यह है कि यहाँ पे अब एक चीज़ और मैं बता दूँ, कैवल्य पाद में महर्षि पतंजलि जो है वो ऑल ऑफ़ द सडन जैसे यहाँ डूबेंगे और निकलेंगे बहुत दूर। बाकी श्लोकों में आप देख रहे हैं कि महर्षि पतंजलि के जो फुटप्रिंट्स हैं आप इजीली फॉलो कर सकते हैं, लेकिन कैवल्य पाद में मैं मैं नहीं कह रहा हूँ, ये ये सारे वक्ता कहते हैं, जितने भी वक्ता हैं, जितने भी विद्वान हैं, सभी इस बात को स्वीकार करते हैं कि कैवल्य पाद में महर्षि पतंजलि के फुटप्रिंट्स को फॉलो कर पाना is so difficult task ever, सबसे कठिन कार्य है। और मैंने आपको शुरुआत में ही बताया था कि महर्षि पतंजलि जो है वो शुरुआती समय में तो महर्षि पतंजलि मतलब किड्स हैं, उसके बाद धीरे धीरे मेन बनते हैं, फिर लीजेंड है, और कैवल्य पाद में आते आते अल्ट्रा लीजेंड जैसा वो अपना स्वरूप शो करना शुरू कर दिए हैं। तो आप कैवल्य पाद को देखेंगे, वहाँ पे ये बात बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जो भी रुकावटें होती हैं उसको उसको दूर कर देना जो है ये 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 प्रकृति का कार्य नहीं होता है। ये तो दूर करने के लिए जो साधन है वो आपका योग है, ध्यान है, क्रिया योग है, और फिर धीरे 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 प्रकृति जो है वो चेंज होती चली जाती है। वास्तविकता में अगर देखा जाए तो जो प्रकृति है वो खुद ही अपना परिवर्तन अपने हिसाब से स्वीकार कर लेती है। आगे क्यों ये बता रहे हैं, आगे के अठारह अठारहवें उन्नीसवें बीसवें श्लोक में इस श्लोक को आप करीब से पाएंगे तो समझ पाइएगा कि क्यों आखिर महर्षि पतंजलि इस बात को कहना चाह रहे हैं। आगे है निर्माण चित्तानि अस्मिता मात्रात। निर्माण चित्तानि अस्मिता मात्रात का मतलब होता है, चित्तानि का मतलब निर्माण का मतलब वो उत्पत्ति, चित्तानि का मतलब होता है चित्त की, अस्मिता मात्रात का मतलब होता है अस्मिता नामक तत्व से होती है। यानी योगी जब अनेक शरीरों का निर्माण करना शुरू कर देता है तब वह अस्मिता यानी कि बस सिर्फ संकल्प का संकल्प का प्रयोग करके अपने चित्त को निर्मित कर लेता है। अब हर समय चित्त का परिवर्तन होना, और देखिए एक चीज मैं बताऊं आपको, यहाँ प्रैक्टिकल बात बहुत ज्यादा है। प्रैक्टिकल बात का मतलब होता है कि मूल जो चित्त है जब जब अवस्था परिवर्तन होगा, जैसे मान लीजिए कि पुरुष या मान लीजिए मेल के तौर पे आप हैं, ब्रह्म के तौर पे नहीं, मेल के तौर पे हैं और आपको समाधि मिल गई फॉर एग्जाम्पल, आपने समाधि की उस अवस्था को प्राप्त किया और समाधि की अवस्था प्राप्त करने के बाद आप संयमित हो चुके हैं, किसी भी अवस्था को, किसी भी गुणधर्म को प्राप्त कर रहे हैं। तो जब आपने रूप परिवर्तन किया, जब आपने मान लिया हाथी के समान बल प्राप्त किया, इवन हाथी ही बन गए, तो हाथी जैसा चित्त भी तो परिवर्तित होगा नहीं होगा? अगर चित्त परिवर्तित होगा तो मनुष्य क्या करेगा, जब भी चाहेगा जिसके भी जैसा चित्त जाएगा उसके जैसा चित्त बनाने बनाना शुरू कर देगा। अब ये चित्त अगेन उसके बाधा का कारक बनेगा, यानी कि वो ईश्वरीय सत्ताओं में मिलाप करने के लिए हो सकता है उसके बाधा का कारक बने। उसी विषय में महर्षि पतंजलि बताते हैं कि चित्त जो उपादान है उसका कारण स्मिता अस्मिता होती है, यानी कि निमित्त बनाए रखना, चित्त जो होता है वो केवल अस्मिता से, संकल्प मात्र से उत्पन्न होता रहता था। उसके लिए आपको बहुत ज्यादा चेंजेस या परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, प्रकृति ये सारा कार्य स्वयं ही करती रहती है। तीसरे और चौथे को आपस में अगर आप मिला के देखेंगे तो प्रवृत्ति भेदे प्रयोजकम चित्तम एकम अनेकेशाम, ये अगला है पांचवा श्लोक है। यानी कि प्रवृत्ति भेदे का मतलब होता है जब अलग अलग प्रकार की प्रवृत्तियां होती हैं, अलग अलग प्रकार की क्रियाएं होती हैं। अनेकेशाम का मतलब होता है अनेक प्रकार, अनेक प्लस एशाम दो शब्द मिलकर बना है, फ्यूजन है। अनेकेशाम का मतलब हो गया अनेक प्रकार के चित्तों से, अनेक प्रकार ऐसे जो है, ऐसा का क्या मतलब चित्त जो है। प्रयोजकम का मतलब हुआ चलाने वाला, चित्त का मतलब वो चित्त है, और एकम का मतलब एक ही होता है। यानी योगी द्वारा अनेक चित्तों में अलग अलग क्रियाओं, अलग अलग वृत्तियों का संचालन करने वाला जो चित्त है वो एक ही होता है। यही बात मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था कि महर्षि पतंजलि ने बाखूबी इस बात को कहा है कि जितना रूप परिवर्तन करेंगे, जितना चित्त परिवर्तन करेंगे, तो आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। संयम के कारण से हो सकता है, क्योंकि प्रकृति अपनी चीजों का स्वयं ही ध्यान रखती है और ये संयम स्वयं से ही चलायमान होता है, ठीक है। और ये चित्त जो होता है ये स्थापित होता है, स्टेबल होता है, इसीलिए चित्त की वृत्तियों का, का निरोध करते हैं, वो अन्य किसी चीज का निरोध नहीं कर रहे हैं। योग चित्त वृत्ति निरोध है, योग चित्त की वृत्तियों का निरोध कर रहा है। क्यों? क्योंकि किसी भी अवस्था में चित्त जो है वो परिवर्तनशील नहीं होता है, बाकी चीजें परिवर्तनशील होती हैं। यानी कि जो मूल चित्त है, जिस चित्त के आधार पे आपने समस्त ज्ञान अर्जन किया है, वही चित्त जो है वो अन्य अन्य हिस्सों में नहीं जाने देता, यानी कि वो वो स्थापित हो जाता है। जो पावरफुल चित्त हो चुका है, जो सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया, जो मूल हो गया है, वही हमेशा बना रहेगा। आगे बताते हैं छठवां श्लोक, तत्र ध्यान जमाना अनाशयम।
तत्र का मतलब होता है जब अनेक सारे, बहुत सारे चित्तों की अवस्था आ जाती है। ध्यानाजम का मतलब ध्यान से जनित यानी उत्पन्न होने से, ध्यान के फलस्वरूप जो चित्त उत्पन्न हो रहा है उसकी बात। अनाशयम का मतलब कर्म संस्कारों से रहित होता है। जैसे मानिए कि आप आप पुरुष से, माने मेल से आप हाथी के, हाथी का चित्त धारण करने की कोशिश कर रहे हैं, तो फिर वो ऐसा नहीं कि हाथी का पिछला संस्कार आपके उस चित्त में आके स्थापित हो जाएगा, अगेन आपको फिर उसको रेक्टिफाई करना पड़ेगा, उसको फिर जस्टिफाई करना पड़ेगा, उससे फिर आपको उसको प्रवोक करके फिर फिनिश करना पड़ेगा और तमाम प्रक्रियाएँ करनी पड़ेंगी। ऐसा नहीं है। वो आपको मतलब वो मूल मूल जो है वो आपको अपने पुराने वाले में आप स्थापित रह सकते हैं। हाँ, आपको जरूरत नहीं है कि आप बार बार वो परिवर्तित नहीं होगा, है ना, यानी कि संस्कार नहीं बनता है वो, वो लगातार वो एज it is बना ही रहेगा जो मूल चित्त है आपका। अब बात आती है सातवें श्लोक की। सातवां श्लोक जो है वो शुक्ल और अशुक्ल, यानी कि शुक्ल और कृष्ण कर्म के विषय में बताते हैं। शुक्ल और कृष्ण कर्म जो है उसके विषय में बात करते हुए महर्षि पतंजलि लिखते हैं, कर्म शुक्ला कृष्णम योगी योगिनम त्रिविधम इतरेशाम, यानी कि योगी जो होता है, योगी का कर्म यानी कि योगी का जो कार्य है, जिस कार्य के तहत, जिस कार्य के तहत वो योगी कहा जा रहा है, वो जो कार्य है वो पुण्य से रहित होता है और पाप से रहित होता है। योगी से अन्य सांसारिक व्यक्तियों के कर्म, मतलब जो योगी नहीं है उसके अलावा जितने भी संसार के लोग हैं वो त्रिविधम, वो तीन प्रकार के होते हैं ना, तीन प्रकार के कार्य करते हैं। लेकिन जो योगी होता है वो निष्काम हो जाता है, वो पुण्य और पाप कर्म से रहित हो जाता है। और ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी बात पे एक बड़ी अच्छी कहानी भी है कि योगी जो कह देता है वही सत्य हो जाता है। इसलिए, और वो योगी ऐसा नहीं कि जो हम लोग लिख देते हैं कि योगाचार्य योगी फलाने योगी डिकाने, ऐसा नहीं, योगी एक्स वाई जेड वो वाला योगी नहीं। योगी जो होता है जो जो सिद्ध हो चुका है, जो समाधि की अवस्था प्राप्त कर लिया है, जो संयमित हो चुका है, है ना, तो उसके विषय में बताते हैं कि उसका उसका कर्म जो होता है वो पुण्य और पाप इन दोनों से दूर होता है। शुक्ल कर्म किसे कहा जाता है? उन कर्मों को जिसका फल जो होता है वो सुख भोग देने वाला होता है। कृष्ण कर्म कौन सा होता है? जो बेकार कर्म हो जाता है। कृष्ण का मतलब सामान्य शब्द जो होता है, कृष्ण अर्थ जो है उसका हिंदी अर्थ अगर लिया जाए तो काला शब्द जो होता है, काला का मतलब ऐसा कार्य जो जो सामान्य तौर पे दर्शनीय ना हो, देखने योग्य ना हो, तो उसको कृष्ण कर्म कहते हैं। जब कृष्ण कर्म आता है तो ठीक है। तो ये ये बातें इन्होंने महर्षि पतंजलि ने यहाँ बताई। आगे आठवें श्लोक में उन तीन प्रकार के कर्मों का वाचन करेंगे कि कौन सा वो तीन प्रकार का, किस प्रकार का वो कर्म होता है। ततः ततः विपाक अनुगुणनाम एवं अभिव्यक्ति वास वासनानाम बताते हैं कि जो संसारिक व्यक्तियों के तीन प्रकार के कर्म है वो फलोन्मुख कर्मों के और भोग के अनुरूप और व्यक्ति की वासनाओं या संस्कार के अनुरूप होते हैं और उनकी ही अभिव्यक्ति होती है, वही उसी के अनुरूप संस्कार बनता है और उसका उसका प्रकट्य होता है। मतलब बेसिकली बताना ये चाहते हैं कि योग साधनों के द्वारा जिसका चित्त मतलब योग साधन के द्वारा जिनका चित्त शुद्ध नहीं हो पाया है, उन साधारण मनुष्यों के लिए कर्म संस्कार जो होता है, यानी कि जो भी कर्म के तहत जो उनका उनका जो भी कर्म कर रहे हैं उसके तहत जो संस्कार बन रहा है उसमें जो भी संस्कार है वो एकत्रित हो चुका है, जो उनका कर्म है, जैसा कर्म है, अच्छा कर्म करेंगे तो अच्छा संस्कार एकत्रित होगा, बुरा कर्म करेंगे तो बुरा संस्कार एकत्रित होगा। Still they are trying to be a yogi, है ना, वो अभी स्टिल ट्राई कर रहे हैं, बहिरंग साधन में ही रुके पड़े हैं। जैसे मानिए कि एक ट्रेन है जो निकली आपके दिल्ली से और वो मद्रास पहुँचने वाली है, और एक ट्रेन है जो अभी भोपाल ही पहुँची है, एक ट्रेन है जो अभी झांसी ही पहुँची है, एक है जो आगरा ही पहुँची है, तो ये रूट हो गया ना मद्रास का। तो ऐसे ऐसे तो बताते हैं महर्षि पतंजलि की जो मद्रास पहुँच चुकी है वो तो वो तो अब स्थापित हो चुकी है, उसका कर्म अब कहीं नहीं जाएगा, वो किसी भी रूप में जाए, कहीं भी घूमे तो वो संस्कार है, तो उसका मतलब वो मद्रास वाली ही बनी रहेगी। लेकिन जो रास्ते में है, यानी जो बहिरंग वाले लोग हैं, उनका कर्म जो है वो संस्कार के रूप में संग्रहित होना होता शुरू हो जाता है और होता रहता है। यानी उस कर्मों से जो कर्म फल होगा वो भोग करना पड़ेगा उन मनुष्य को, और जो जैसा कर्म करेगा वो वैसा ही फल पाएगा। वैसी ही वासनाएँ, वासना का मतलब इच्छा होती है, इच्छा वासना उन इच्छाओं को बोला जाता है जो अत्यंत प्रबल होती हैं, सामान्य तौर पे उसे कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल होता है, तो ऐसी उसे वासना बोलते हैं। और यही क्या होता है, अन्य कर्म फलों के भोग के तरीके का मतलब उसका मूल कारक बनना शुरू हो जाता है। तो महर्षि पतंजलि जो है बेसिकली अब आपके मार्ग को क्लियर कर रहे हैं, बता रहे हैं कि किस प्रकार से वो अपने रास्ते में आगे बढ़ना, मतलब आपको अपने रास्ते में आगे बढ़ना है। अब नौवें श्लोक की तरफ बताते हैं कि जाति देश काल, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको देखिएगा। जाति देश काल वहितानाम अपि आनंत्यम स्मृति और संस्कार एक रूप तत्वात्, यानी कि स्मृति और संस्कार की एक रूपता होने के कारण जाति, स्थान और काल से बाधित होने पर भी जो वासनाएँ हैं वो प्रकट हो जाती हैं। अब बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है, स्मृति और संस्कार की एक रूपता होने के कारण। स्मृति क्या है? जो आपने आपने कोई कोई काम किया, जैसे मान लीजिए आपने एबीसीडी पढ़ रखा है और आपने एबीसीडी आपको याद है, आपने बचपन में जैसे मान लीजिए कि आपने मच्छर बहुत मारा है फॉर एग्जाम्पल, तो आपको मच्छर मारना वो आपकी स्मृति में संस्कारित हो चुका, मतलब स्थापित हो चुका है। और संस्कार का मतलब कि आपका पूरा घर जो है वो किसी भी जानवर को मारने के लिए बहुत योग्य है, यानी कि किसी भी समय कभी वो मुर्गे को मार दे रहा है, कभी बकरी मार दे रहा है, कभी वो मछली मार दे रहा है, तो वो आपके संस्कार में स्थापित हो चुका है। यानी still you started with mosquito but still your mind है ना, मतलब एलिजिबल का capability, I can say capability and and you know connotations जो है आपके मस्तिष्क में, जो परिस्थिति है कि आप किस प्रकार से uh, वो संस्कार एकत्रित हो रहा है, किस प्रकार से किसी जीव की हत्या करनी, तो ये दोनों फॉर एग्जाम्पल जब एक रूप हो जाता है तो फिर जाति, स्थान और काल से बाधित होने पर, यानी कि जाति जो है फॉर एग्जाम्पल आप कहीं ऐसे स्थान पे मंदिर में बैठे हुए हैं फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए, स्थान मान लीजिए बड़ा पवित्र है, वो बिल्कुल ऐसे स्थान है जहाँ पे आप कुछ भी गलत नहीं कर सकते, और काल का मतलब बिल्कुल आरती चल रही है, संध्या का काल है और बड़ा अच्छा समय चल रहा है, बट स्टिल अगर मच्छर उड़ते हुए आपके सामने जाएगा तो आप एक बार मारेंगे और फिर वो मच्छर तुरंत समाप्त हो जाएगा। इसका मतलब वासनाएँ प्रकट होती रहती हैं स्मृति संस्कार की एक रूपता होने के कारण। और ये अगेन बहुत डीप बात है, सामान्य बात नहीं है। मैंने सामान्य तरीके से आपको ये बता दिया कि जाति देश काल का क्या है है ना। जैसे मानिए कोई भी कर्म जब किसी एक जन्म में कर लिया जाता है और कोई कर्म किसी दूसरे जन्म में किया जाता है तो ये उन कर्मों में जन्म का व्यवधान है। इसी तरह भिन्न भिन्न कर्म जो होता है देश और काल का व्यवधान होता है। इसी प्रकार जन्म, देश और जो काल है उसका व्यवधान होने के बाद भी कर्म फल जो है वो आपको मिलेगा मिलेगा। उसके अनुसार भोग वासनाएँ उत्पन्न होगी और फिर वो वो आपके आपके फल के तौर पे आपके सामने स्थापित हो जाएगा। स्मृति और संस्कार जो है वो बेसिकली अगर देखा जाए तो एक ही तरीके से डेवलप होता है और ये जो एक डेवलपमेंट है यही आपके परेशानी का कारक बनती है, ठीक है। तो यानी भोग वासना जो है वो धीरे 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 आप, आपको प्रताड़ित करना शुरू कर देगी और आप उस परेशानी से प्रताड़ित होते हुए आगे बढ़ते चलते चले जाएँगे। तो आप फिर योग मार्ग में आपके लिए ये चीजें बाधाएँ हैं और जब योग मार्ग में ये बाधाएँ हैं तो जाहिर सी बात है कि आप कभी भी समाधि की अवस्था तक नहीं पहुँच सकते। तो महर्षि पतंजलि कैवल्य पाद में पुरजोर कोशिश कर रहे हैं कि आपको समाधि की अवस्था यानी जो असंप्रज्ञात है उसका फाउंडेशन बना के और असंप्रज्ञात तक पहुँचा दें। दसवें श्लोक के माध्यम से बताते हैं तासाम अनादित्वम च आशीष नित्यत्वात्, यानी कि आशीषा का मतलब होता है कि आशीर्वाद युक्त होने रहने का, यानी कि जिंदा रहने की बात है। यहाँ जो है जीवित रहने की इच्छा है कि जीवित नित्यत्वात का मतलब होता है कि हमेशा विद्यमान होने से, है ना। तासाम का मतलब हुआ वो जो भी संस्कार है, जो भी वासनाएँ हैं, उन सब की बात है। अनादित्वम का मतलब होता है अनादित्व और सिद्ध च का मतलब होता है सिद्ध होता है, यानी कि जो जीवित रहने की इच्छा है जो लगातार विद्यमान रहती है, ऐसी वासना या संस्कारों का प्रवाह अनादिकाल तक निरंतर चलता रहता है। जैसे मनुष्य जो है, आप देखिए, मैं एक बार कुमार विश्वास का भी कल ही परसों में एक बड़ा अच्छा लेक्चर सुन रहा था, उसमें बताते हैं कि जब दशरथ की बात आती थी, दशरथ को जब मतलब उनको जब हार्ट अटैक हो रहा था, जब वो अपने पुत्र वियोग में वो देह देहावसान कर रहे थे, तो उस समय उस समय ऐसा लगा उनको कि राम उनके सामने खड़े, मतलब उनके उनके उसमें उनके अवचेतन के सामने राम प्रकट है और ईश्वरीय स्वरूप में प्रकट है। और उस कंडीशन में वो ये कह रहे हैं कि आप अगर, अगर अभी आप मरते हुए भी मोह नहीं त्यागेंगे, मोह का त्याग नहीं करेंगे, तो आपका ये जन्म कंटिन्यू रह जाएगा। और जब तक मोह की इच्छा त्याग नहीं की जाती है तब तक जीवन चलता रहता है। और महर्षि पतंजलि यही बात बोलते हैं, हर जन्म में व्यक्ति जब भी मर रहा होता है तो उसकी इच्छा होती है कि थोड़ा और मैं जिंदा रह लूं, थोड़ी और चीजें बाकी थी, थोड़ा और कार्य मैं कर लूं, और इस तरीके से वो क्या कहता है, वो नित्य चलता रहता है, वो लगातार लगातार लगातार, यानी ये ऐसी वासना है जो धीरे धीरे व्यक्ति को आगे बढ़ा के लेके चलती है और कंटिन्यू व्यक्ति उसमें फंसा रह सकता है। तो यही सारी बातें हैं। महर्षि पतंजलि कैवल्य पाद के तैंतीस श्लोकों में बहुत सारी बातें करेंगे। मैं चाहता हूं कि आप दस श्लोकों तक आज स्टक करें, फिर आगे के श्लोकों की चर्चा हम लोग अगले वीडियो में करेंगे। कम से कम दो या तीन वीडियो हम लोग बना लिया जाए, है ना, ताकि धीरे धीरे आपकी चीजें समझ में आ जाए और कोशिश यही रहती है कि जितना संभावित हो सके, जितने अच्छे तरीके से हो सके, मैं आप सभी को बताऊँ। मेरी अंडरस्टैंडिंग थोड़ी सी डिफर हो सकती है तमाम लोगों की अंडरस्टैंडिंग से। मेरे एग्ज़ाम्पल तो डेफिनेटली अलग होंगे। क्यों? क्योंकि बड़ी कोशिश मैंने की है इसको सिंप्लीफाई करने का। पातंजलि योग सूत्र को सिंप्लीफाई करना is one of the most difficult task ever, है ना। सामान्य कार्य नहीं है कि आप इसे बड़े आसान आसान शब्दों या आसान उदाहरणों के माध्यम से प्रायोजित कर पाए। बहरहाल कोशिश पूरी जारी है और आप सभी का नेट का एग्ज़ाम भी अच्छे तरीके से गुजरे, ऐसे ईश्वर से कामना है। आज की वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत आभार, धन्यवाद, नमस्कार।